Hello everyone, a very warm welcome to you all on this amazing platform of Doubtnut. मैं पूजा शर्मा, आपकी English एजुकेटर, आज फिर से ले आई हूँ एक पोअम। ये पोअम तो बहुत दिल के करीब है। हम हमारे बचपन को जितना याद करते हैं, हाँ अभी आप इतने भी बड़े नहीं हुए हो, I know that, but फिर भी अभी एक मैच्योरिटी लेवल आ चुकी है आपके अंदर। अभी वो बचपन के दिन ज़रूर से याद आते हैं जब हमें मम्मी पापा किसी बात के लिए डांटते थे और हम रो जाते थे। अभी रोना धोना कम हो गया है, अगर वो कभी रोक देते हैं किसी काम को करने के लिए तो भी हम एनी हाउ मैनेज कर लेते हैं, right. But what we miss, we miss that childhood, we miss की जो ज़िंदगी हमें बताई गई थी जब हम बचपन में थे, तो हमें बताया जाता था that this is going to happen and you should spread love and so on and on. So यहाँ पे भी ये पोअम के बारे में ही हम रीड करेंगे। बहुत कुछ बता दिया है अब तो मैंने आपको। Let's get started with the poem. जब हम पोअम की बात करते हैं, पोअम का नाम ही आपको पता है यहाँ पे, the name is childhood. Okay, childhood जो बचपन के बारे में बताता है। अब इसके ऑथर के बारे में बात करूँ तो देखो, you will find many many things about the author, but कोई भी ऑथेंटिक नहीं है। जब ऑथेंटिक होगा तो मैं एक्चुअली क्या करूंगी, आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगी ऑथेंटिक फोटो के साथ में, ऑथेंटिक डिस्क्रिप्शन की ये इनके बारे में। ऑथेंटिसिटी के कारण मैं यहाँ पे किसी का फोटो या यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में नहीं लेके आई हूँ, ना ही उनके बारे में मैंने कुछ लिखा है। So you if you get the question तो आप डेफिनेटली इनके बारे में लिखते हुए बहुत सारी चीज़ें पोएम के बारे में बता सकते हैं। What is the central idea, what the poet wants to, वो क्यों नॉस्टैल्जिक फील कर रहे हैं and all. So the name of the poet ये याद कर ले यहाँ पे, इतना भी बहुत होगा। And the name is Marcus Natten, याद रखना है नेम, नेम क्या है, मार्कस नटेन है, इतना याद रख लेंगे। Now when we move forward with the poem, जब हम पोएम को पढ़ेंगे तो मैं एक एक चीज आपको डिस्क्राइब करूंगी, इन बिटवीन क्या क्या चीजें हैं और क्या नहीं है, everything I will tell you. Okay, so let's get started with this part. जब यहाँ पे मैं स्टार्ट करती हूँ तो very first line it is again and again repeated in this whole poem, that is, when did my childhood go? Was it the day I ceased to be 11? Was it the time I realized that hell and heaven could not be found in geography and therefore could not be? Was that the day? तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि वो कहाँ गया, when did my childhood go, when मतलब कहाँ, कब कब चला गया। ये यहाँ पे वेयर भी आएगा, where is in this last stanza, but जो ये व्हेन है, व्हेन पूछ रहा है कि कहाँ चला गया है, कब चला गया, ये सारी इसी के सराउंड घूम रहा है। सो व्हेन मतलब कि कब, है ना, कब चला गया मेरा चाइल्डहुड, मुझे पता ही नहीं चला कि मेरा बचपन जो है मुझसे दूर चला गया है। व्हेन डिड, ये वाली लाइन याद रख लेना, when did my childhood go, was it the day, क्या ये उस दिन चला गया जब मैं 11 का हो गया, है ना। सीज्ड वर्ड मीन्स क्या होता है, सीज का मतलब क्या होता है, सीज का मतलब होता है, वैसे तो एक चीज आपने देखी होगी सीज मतलब पकड़ लेना, बट यहाँ पे उसका मतलब वो नहीं है। यहाँ सीज्ड का मतलब है कि जब मैंने 11 इयर्स जो है वो कंप्लीट कर लिया और I was About to turn 12. तो क्या मेरा चाइल्डहुड तब चला गया था? Was it the time I realize that hell and heaven, जब मुझे ये रियलाइज हुआ कि हेल एंड हेवन यहाँ पे ही है, है ना। There is I when I got to know about hell and heaven, तो हेल एंड हेवन के बारे में हम लोग क्या सुनते हैं कि स्वर्ग है नर्क है, लेकिन व्हेन आई रियलाइज कि स्वर्ग और नर्क सब कुछ यहीं पे है, hell and heaven both stays here only on this earth. Okay, could not be found in geography, और हेल एंड हेवन हम लोग ज्योग्राफी पे नहीं फाउंड कर सकते हैं, राइट। दैट मीन्स कि आपको अगर अर्थ का कोई मैप बता दिया जाए तो उस पर आप जाकर कैसे नहीं डिफाइन कर सकते that this is hell and this is heaven, ये नहीं है। जैसे कि बचपन में सिखाया जाता है कि मैप में ये कंट्रीज यहाँ यहाँ पे है। And therefore could not be was that the day, और इसीलिए मैं उसे फाइंड आउट नहीं कर पाया। और क्या ये वो दिन था जब मैंने अपना चाइल्डहुड खो दिया था? ओके, सो ऑथर की बात करें अगर हम यहाँ पे, तो पोएट जो है वो नॉस्टैल्जिक फील कर रहे हैं, he is feeling very much nostalgic, और वो पूरी पूरी बार हमेशा अपने चाइल्डहुड को याद करते हुए ये पोएम को लिख रहे हैं। मूविंग अहेड, देखो यहाँ पे पिक्चर देख रहे हो, ये पिक्चर क्या बताती है? दिस डिपिक्ट्स कि कैसे जो अर्थ है it is divided into hell and heaven here only, और कोई अलग से जगह नहीं है। Okay, now moving ahead, when did my childhood go? मैंने फिर से बताया ये बार बार स्टैंजा के स्टार्टिंग में रिपीट हो रहा है, और आपको पता है जब ऐसी चीजें रिपीट होती है तो वो किस में आती है, कौन सा पोएटिक डिवाइस है। अगर नहीं पता है तो तो एंड तक बने रहना ही है, डेफिनेटली पूरा समझने के लिए भी एंड तक बने रहना है, बट पता है तो do tell me in the comment section कि कौन सा पोएटिक डिवाइस ये यूज किया गया है। ओके, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताएं, लाइक करें इस सेशन को and share with your all friends, क्योंकि वन शॉट्स आपके एग्जाम में बहुत हेल्पफुल रहते हैं। Was it the time I realized that adults were not all they seemed to be? They talked to love of, sorry, they talked of love and preached of love, but did not act so lovingly. Was that the day? अब यहाँ पे पोएट वो दिन याद कर रहे हैं जब बचपन में हमें भी कहा जाता है कि हमें सबसे प्यार से बात करनी चाहिए, हमें सबके साथ में घुल मिल कर रहना चाहिए और लव स्प्रेड करना चाहिए। सो, ये हमें बार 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 सिखाया जाता है, बट व्हेन अकॉर्डिंगली हम देखते हैं कि वो खुद ही लड़ते रहते हैं छोटी छोटी बातों पे, लाइक लाइक हम क्या कह सकते हैं, सिली सी uh, बातों के ऊपर वो लोग झगड़ा कर लेते हैं, बहुत सालों तक बात भी नहीं करते एंड ऑल। सो यहाँ पे यही चीज़ बताई गई है, the things which we were told to do even they are not supposedly doing that. तो ये चीज़ यहाँ पे समझाई गई है बहुत अच्छे से कि हमें बचपन में क्या सिखाते हैं हमारे पेरेंट्स, वो सिखाते हैं, एडल्ट्स हमें सिखाते हैं क्या, that talk of love and preach of love, मतलब कि बात करो, प्यार की बात करो और uh, प्यार को ही स्प्रेड करो। लेकिन जब उनके खुद के एक्ट करने की बात आती है तो they did not act so. और इसी दिन क्या मैंने अपना बचपन खो दिया था क्या? वाज दैट द डे जब मेरा चाइल्डहुड मुझसे चला गया था? सो, बहुत ही अच्छी और like what I can say is deep meaning वाली पोएम है, because these are the things हमें बचपन में सिखाया जाता है, but when it comes to their actions, when it comes to their performance, तो वो वही काम नहीं करते हैं। Okay, moving ahead, when did my childhood go? Third time ये रिपीट हो चुका है। Was it when I found my mind was really mine to use Whichever way I choose, producing thoughts that were not those of others people but my own and mine, was that the day. अब यहाँ पे थर्ड में बहुत अच्छी बात बताई उन्होंने, थर्ड स्टैंजा में ये बोला है कि क्या मैंने अपना चाइल्डहुड कब खो दिया, जब मुझे ये पता चला जो मेरा दिमाग है वो मेरा ही दिमाग है, it is not my business to think कि दूसरे क्या सोच रहे हैं, मुझे अपने दिमाग को अपने अकॉर्डिंगली चेंज करना होगा and I have to do such things जहां पे मैं अपने दिमाग के साथ में बिल्कुल एक अच्छा सा रिदम क्रिएट कर सकूं। So to use whichever way I choose and I can use my brain whichever I use. हमें बचपन में क्या बोलते हैं कि भाई तुम्हें डॉक्टर बनना है, ओके, समझ लो, या तुम्हें बचपन में बोला जाता है कि तुम्हें तो आईएएस बनना है। अभी जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स को अगर देखो तो यूपीएससी, अगर उनके यूपीएससी का if I ask them the full form तो उन्हें नहीं पता होगा, लेकिन उनके ब्रेन में ये बचपन से क्या चीज़ें सिखा दी जाती है and what they do is if they have the talent of doing other things as well, तो भी वो सारी चीज़ें क्या हो जाती है, डिमोलिश हो जाती है या डिप्राइव कर ली जाती है उनसे, और वो बस एक ही मशीन के तौर पे सोचते रहते हैं UPSC, UPSC and all like that. So that time ये कह रहे हैं कि क्या मेरा चाइल्डहुड तब चला गया जब मुझे रियलाइज हुआ कि नहीं ये मेरा ब्रेन है, आई कैन थिंक अकॉर्डिंगली और मैं उसी तरीके से इसे यूज करूंगा। Producing thoughts that we are not those of other people, ये थॉट प्रोड्यूस करना कि मैं दूसरे के जैसा नहीं हूं, that means ये क्या शो कर रहा है, that we are not like others, और ये इंडिविजुअलिटी को शो करता है। ये क्या शो करता है, इंडिविजुअलिटी को शो करता है बाबा। जब आप लोग ये सारी वर्ड्स को समझोगे तभी आपको ये पूरा पूरा समझ में आएगा कि जो पहला पहला है, जैसे फर्स्ट फर्स्ट पार्ट की अगर हम बात करें तो ये रियलिज्म को बताता है, रेशनलिज्म को बताता है, सॉरी ये किसको बताता है, रेशनलिज्म को बताता है, क्योंकि इनके जो थॉट्स है वो क्या है, रेशनल है। रेशनल थॉट्स का मतलब क्या होता है, to modify such things which are accordingly going on. Okay, rational word को अगर हम समझें तो सही और गलत, like means to describe between the what is right and what is wrong. Though if I talk तो मैं, मुझे नहीं लगता है कि uh, मैं नहीं इस बात पे किसी को सही और गलत के बात पे तोलती हूँ, बिकॉज आपको जो सही लगा वो आपने किया, मुझे जो सही लगता है वो मेरे, तो अकॉर्डिंगली आपका जो सही है वो आपका सही है, मेरा सही है मेरा सही है, मैं आपको गलत नहीं कह सकती हूँ। बट हाँ, many a times in life you feel कि देखो, when we talk about some moral obligations and duties and all on that, अगर हम एक बात करते हैं, because we live in a society and in society we go through such norms, और उन नॉर्म्स को फॉलो नहीं करते तो definitely what we do this कि भाई ये गलत है। कैसे कहा, because there are certain norms जिसको हम सोसाइटी में रहते हुए फॉलो करते हैं। सो यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में यानी फर्स्ट स्टैंजा में रेशनलिज्म की बात की गई एंड इन थर्ड स्टैंजा यहाँ पे किसकी बात की है, इंडिविजुअलिटी की, because what the line says producing thoughts. अगर एक्सप्लेन करने को भी आए ना बाबा तो आपको ये पॉइंट ऐसे कैसे लिखना है, that if they want to say कि भाई uh, आप इस लाइन को एक्सप्लेन करो, producing thoughts that were not those of other people, that means it tells about our individuality, because मेरे थॉट्स हैं वो मेरे थॉट्स हैं, है ना, and but my own and mine alone, और वो थॉट मेरे ही है और शायद, uh, if other people are not even getting the thoughts which I am thinking of, तो that is none of their business and your as well. आपको अपने थॉट्स को अपने अकॉर्डिंगली बताना है, आपको उन थॉट्स को, uh, रिफाइन करना है, ज़रूर से उनके ऊपर, uh, बहुत वर्कआउट करना है कि that the, the things which I am going, the things which I am thinking, are they actually going accordingly और not. Because, uh, बहुत सारे थॉट्स जो होते हैं वो दिमाग में ही, uh, लाइक वो हम क्या कह सकते हैं खत्म हो जाते हैं, they are dead in thoughts, because, uh, वो जो थॉट्स है उनको एक प्रॉपर वे नहीं मिल पाता है। Okay, then was what the day, तो यहाँ पे थर्ड स्टैंजा भी क्लियर हुआ। Now when we come about the last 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 stanza, it says where did my my childhood go. अब, uh, कब चला गया, कब चला गया, कब चला गया, इन्होंने पूछ लिया that when did, when did, when did, but now he is asking where did, कहाँ चला गया है मेरा childhood, I am missing it a lot. तो मैंने यहाँ पे एक वर्ड आपको यूज करके बताया था, नॉस्टैल्जिक। बीइंग नॉस्टैल्जिक का मतलब क्या होता है, आप पुराने दिनों को याद करते हुए थोड़ा सा दुखी हो जाते हैं, उसे कहते हैं नॉस्टैल्जिक होना। Okay, so, uh, where did my childhood go? At last यहाँ पे वो क्वेश्चन पूछते हैं कि कहाँ चला गया, कहाँ मेरा childhood. It went to some forgotten place. क्या ये कहीं ऐसी, uh, जगह चला गया है जहाँ मुझे याद ही नहीं है? I don't know, I don't remember the place. That's hidden in an infant face. और आप क्या देख सकते हो कि ये जो चाइल्डहुड है वो कहाँ दिखाई देता है, कहाँ छुपा हुआ होता है। If I talk about general sense, if I talk about the things which we are surrounded by, so अगर आप ना बहुत ज़्यादा दुखी भी है, मतलब हद से दुखी है, अगर, अगर मैं बोलती हूँ हद से भी दुखी है ना, तो भी अगर आपके पास में एक छोटा सा बच्चा आता है एंड, uh, लाइक, uh, एक फॉन्डल कर देता है आपको, या एक स्माइल पास कर देता है, या कुछ अपनी चीज़ आकर के सिर्फ आपको दे देता है, it just quickly like with a splash, या फिर हम कह सकते हैं किसी भी तरीके से आपका जो माइंड है वो एकदम से चेंज हो जाता है, like and you come out just by looking at their face, you come out from your zone, आपके जोन जो होता है या सैडनेस, अपसेट और anything you are going through, तो वो आपका एकदम से चेंज हो जाता है। So that means what, that my childhood और our childhood is hidden where, in an infant face. हमारा जो बचपन है उसे हमें बना करके रखना चाहिए। Though maturity is also necessary, but never lose your childhood. That's what my point is here to tell you कि हमें हमारे बचपन को नहीं खोना चाहिए, बचपना करते रहना चाहिए, मम्मा को थोड़ा सा छेड़ते रहना चाहिए, अ, सिस्टर का क्लिप लेकर के भाग जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें करते रहने चाहिए, because we are also going to be, uh, mature and adult, और तब भी हमारे दिमाग में यही सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। Okay, so that's hidden in an infant's face. कहाँ छुपा हुआ है childhood? It's hidden in an infant's face. That's all I know, और इतना ही बस मुझे पता है। So he got the answer of where, but he haven't got the answer of when, when, when. उन्होंने आंसर्स दिए हैं कि कब कब मेरा जो बचपन है, that means my childhood had gone away from me, but where it is, he can find it in an infant's face. So ये था बहुत ही प्यारा सा हमारा poem about childhood. And now this is the Uh, what I can say, this is the most important time where I tell you about each and everything on a slide, जहाँ से questions put up होते हैं directly. Okay, so for this mehnat, for this my effort, you can do is share this session, like it definitely. Okay, so जब हम theme की बात करते हैं तो theme is the loss of innocence. That means what? हम है ना लाइक like, uh, आप किसी से भी बात करो, किसी से भी बात करो तो what we always, what we always miss, we always miss the past, we always talk about the past. यार मैं ऐसे करता था, like even if you are in your, uh, like 11th standard, तो जब आप बात करते हो तो आप कहते हो यार 9th में मजे थे, uh, we use to play in, uh, play grounds and now, now only just I am waking up and going to school, coming back home, having my, uh, brunch और समथिंग. हम लोग कभी कभी लेते भी है, कभी स्किप भी कर जाते हैं, then going for tuition and all, and then coming back and then doing homework, and that's the way I am living my life. So हम भी चाइल्डहुड मिस करते हैं। तो this is the loss of innocence, because तब हम छोटे होते तब हम क्या होते हैं, बहुत ही इनोसेंट होते हैं। हम लोगों के दिमाग में ना ये जो सारी जो यू नो वेरी वेल, uh, जो सारी चीज़ें चल रही होती है, खुराफाती चीज़ें, they are not going on. We are just innocent, we are happy with the least, uh, bare minimum things which we are provided for. But अभी नहीं, हमें वो सारी चीज़ें चाहिए, वी लुक फॉरवर्ड फॉर कि मुझे ये भी दे दिया जाए, वो भी दिया जाए। इस सब में हमारा इनोसेंस चला जा रहा है। We are not happy and excited for what we are already privileged with, है ना। ये नहीं होता है। If you have already a phone तो हम उसके साथ खुशी नहीं है, हम कहते हैं यार बोर हो गए हैं, I just need a one new phone, right? So what is that? Because you have lost your innocence here. Theme को याद रखना है। मैंने जितने एग्जाम्पल्स दिए हैं आई होप कि ये सारे आपको हेल्पफुल रहेंगे in making your answers as well. Then we talk about rhyming scheme, याद कर लेना, it is A B B C C D, A B B C C D. अब देखो जब मैंने बताया है आपको A B B C C D, let me explain you here as well. जब देखो हम वेरी फर्स्ट स्टैंजा पे जाते हैं, अब देखो यहाँ पे क्या है, गो, क्या है गो किसी के साथ में कहीं पे भी नहीं राइम कर रहा है तो हमने इसको ए दे दिया। लेकिन 11 और हेवन ये दोनों एक साथ में राइम कर रहे हैं, 11 हेवन, 11 हेवन, तो हमने इसे क्या कह दिया, B. This is the B part here. फिर देखो हम यहाँ पे आते हैं ज्योग्राफी बी, ई, ई का साइलेंस, अ, आ रहा है यहाँ पे, that's why we are saying C C and D is again totally different, तो यहाँ पे डी का किसी के साथ में भी मैच नहीं है। So in this way it is A B B C C D, learn कर लीजिएगा by heart. Moving ahead, uh, poetic devices. Poetic devices में when I talk about refrain, जब मैं रिफ्रेन की बात करती हूँ तो refrain is what, refrain is repetition of the whole line, जहाँ पे ये पूरी पूरी लाइन बार बार रिपीट हो रही है, that is called as refrain. Antithesis you know very well, alliteration का भी पता है आपको, जब, uh, कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं वो रिपीट होते हैं। और रेशनलिज्म के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है that, uh, in the first stanza हमने रेशनलिज्म को पढ़ लिया है, कैसे वहां पे सही और गलत के बारे में बात की गई है। Okay, so here is this all. Now moving ahead with some questions, definitely you know my pattern, how I, uh, start, uh, teach you. So आप क्या तैयार है, आर यू ऑल रेडी? देखो भाई तैयार हो तो सबसे पहले लाइक और शेयर कर दीजिएगा, and then I move forward with questions, because इसी में एक्सप्लेन करती हूँ, इसी में थीम, इसी में मैं आपको राइमिंग स्कीम, सब कुछ, poetic devices, everything I tell you with question answers as well. तो भाई इतना तो बनता है ना, so do that. Okay, are you ready for the first question? Here is that question. After what age did the poet realise this that he had lost his childhood? किस एज पे उन्हें रियलाइज होता है, the poet realises at what age? So it was 12, 11, 10 और 13. सो There was a peculiar line given. I am not going to tell you the answer, but मैं यहाँ पे बता सकती हूँ 10 और 13 तो नहीं है, A और B में आप देख सकते हैं what is the correct answer, because हमने ये as it is line देखी है। अगर आप अभी भी भूल गए हैं, go back, check that and come back and then comment it. Okay, Moving ahead, why are the adults not what they seem to be? The same line we did it, कि क्यों वो वैसे नहीं है जैसे वो दिखाई देते हैं। They say to spread love, but they are not doing actually, they are not acting accordingly. Why that? So they talk and preach of love but do not act so. आगे answer you know very well, मैंने बता दिया है। B, they are very shrewd. C, they are selfish and they are lazy. Here again I am just eliminating, because elimination से आपको बहुत ईजी हो जाता है लर्न करना। माइट बी श्रूड वर्ड आपके लिए नया होगा, but you know the correct answer clearly given here. Okay, comment section में बताइएगा जरूर। Moving ahead, I have the next question which is in detail. So what according to the poem is involved in the process of growing up? मतलब यहाँ पे आपका सब कुछ आ गया, इस क्वेश्चन के आंसर में सब कुछ आ गया, that how we evolve, how we change, how we grow up, पूरा प्रोसेस बताना है आपको। So according to the poem, the loss of childhood, ये रहा, ये आंसर आपको इंपैक्ट करेगा आपका आंसर में। डेफिनेटली राइट दिस पार्ट, ये पार्ट जरूर से लिखना, the loss of childhood is involved in the process of growing up. Now this loses, this loss in is compensated, है ना, compensated by some gains which come with adolescence. अब ये जो हमने लॉस किया है इसको कैसे हम कंपनसेट करते हैं, कंपनसेट कैसे करेंगे, कंपनसेट करेंगे कि कुछ हम जब अडल्ट हो जाते हैं तो हम अपनी चीज़ों को अकॉर्डिंगली वहां पे हमेशा हमारे पास में यही चीज़ होता है, या तो हम आ, कुछ मैकेनिज्म्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि अगर आपको दुख है तो आप या तो रेशनलिज्म करते हो या फिर आप क्या करते हैं प्रोजेक्शन करते हैं, लाइक तो इस तरीके से कुछ कुछ साइकोलॉजिकली बात कर दी थोड़ी सी, बट हम इस तरीके से ही करते हैं कि अगर हमारे पास में like if a person, simply if I give example, if a girl जिसकी हाइट बहुत छोटी है तो हम कैसे करते हैं मैनेज, हम क्या करते हैं, हम हील्स uh, डाल लेते हैं। So what we do, we somehow manage anything in our life. तो उसी तरीके से यहाँ पे है कि if our childhood, we talk about the loss of the childhood, we talk about the loss of innocence, तो उसको हम कैसे करते हैं, we compensate it with the adolescence, है ना, इसको हम उसके साथ में करते हैं। और कैसे करते हैं, देखा नहीं है, आ मेरा बाबू मेरा सोना खाना खाया कि नहीं खाया, आपने मुझे फोन किया, तो ये बचपना कब निकलता है, जब हम देखते हैं कि कोई हमें उसी तरीके से याद कर लेता है, कोई हमें उसी तरीके से प्यार से बात करता है। दो ये इससे रिलेटेड नहीं है, बट आपको याद करवाने के लिए ये मैंने अच्छा सा तरीका बता दिया है। Okay, moving ahead, so these are increase in understanding, power of rationalizing and discrimination as well as sense of individuality and self confidence. तो यहाँ पे ये सारे एग्जाम्पल्स आ चुके हैं जो हम एडोलेसेंट होने पर की uh, देखते हैं। क्या है, देखते हैं कि हमारी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बढ़ रही है, हम समझ पा रहे हैं दीन दुनिया के बारे में बहुत नॉलेज हो रही है। So it is understanding Then power of rationalizing, you know very well कि कौन सा सही कौन सा गलत, डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं आप। And sense of individuality, that means that confidently I can say that no, I feel this is right and no, I have my own thoughts, I have, uh, I am stood with my thoughts. तो ये सारी चीजें कब आती है? जब you become adult. Moving ahead, what did the speaker learn about the existence of heaven and hell? क्या बताया था? क्या बताया है कि heaven और hell कहाँ exist करते हैं? They are not on the geography, in the geography. That means what? What they want to say? Speaker grew to be a mature and he acquired reasoning power. अब वो यहाँ पे रीजन यूज कर रहे हैं कि अभी तक हमें बताया था कि ये मैप होता है, यहाँ पे ये लोकेशंस होती है सबकी एंड ऑल, बट यहाँ पे वो अपनी रीजनिंग यूज करते हुए बोलते हैं and he realize that hell and heaven could not be found in geography books और एटलस। आप कहीं पे भी हेल और हेवन को नहीं पा सकते when we talk about geography lessons या फिर एटलस के बारे में बोला है। Since they could not be located anywhere in the world map, he conclude that they did not exist. वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जब मैप में ही नहीं है, when there is, uh, there is nothing on the map, तो फिर वो है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं। So in how, uh, I told you कि वो कहाँ पे है, वो यहीं पे है। He would believe only what he could see and find. वो क्या कहते हैं यहाँ पे, the poet says that कि मैं वही चीज़ पे विश्वास करूंगा जो मैं देखता हूँ। And this is our thought process as well. हम भी यही सोचते हैं। Uh, when you grow up, तो आप जब बड़े हो जाते हैं तो आप क्या कहते हैं, नहीं मैंने नहीं देखा तो मैं नहीं बिलीव करता हूँ उसने कहा या नहीं कहा, do you have some proofs and like that. तो ये सारी चीज़ें कब आती है? As we grow mature, as we, uh, turn to be an adolescent, तो ये सारी चीज़ें तभी होती हैं, राइट। सो यहाँ पे हमने ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया है। Moving ahead, what does the poet say about the hypocrisy of the grown ups? अब ये हाइपोक्रेसी वाला जो वर्ड है, ये आप देखेंगे कि कोई हिपोक्रेसी कहता है, कोई हाइपोक्रेसी कहता है, कोई किसी और तरीके से प्रोनाउंसिएट करता है। तो देखो प्रोनाउंसिएशन ना डायलेक्ट्स पे डिपेंड करता है। When we talk about dialects, मतलब कि, अ, एक एरिया में पर्टिकुलर लोग जो बोलते हैं उसे क्या कहते हैं, डायलेक्ट बोलते हैं। अब कोई शेड्यूल बोलता है, कोई स्केड्यूल बोलता है, तो ये क्या होता है, चेंजेस आते रहते हैं। English is all about updations and इसी तरीके से अपडेट होता है। ओके, सो यहाँ पे मैंने हाइपोक्रेसी बोला है, this is correct pronunciation. Hypocrisy तो मतलब रेयरली ही मैंने किसी से सुना है, बट हम किसी को गलत भी नहीं बोल सकते अगर एट that area वो वैसे बोला जाता है और वो पॉपुलर है उस वे में। Okay, now so there are a process of growing up. He was no more a child now, and when he could see the thought, uh, the hypocrisy of the grown up people, it was a step towards adulthood. जब उसने हिपोक्रेसी देखी, क्या hypocrisy? First of all example of hypocrisy was that कि we, uh, adults say that we should spread love and they do not act accordingly. तो ये हिपोक्रेसी देखी थी कि हम बोलते कुछ है लेकिन करते उसका जस्ट अपोजिट है, that is called as hypocrisy. और यहीं पे उन्होंने एग्जाम्पल दिया and that time he turned into an adult. तब वो चाइल्डहुड को छोड़ करके बताता है that he became adult. तो यहाँ पे हमने ये पार्ट किया है। Now they are not as good as they appear to be and nor do they practice love in their actions as they preach it is so frequently. बता दिया मैंने, पूरा आपको समझा दिया है। So I hope this chapter Sorry, I hope this poem brings uh, and um, you again become a child, you do such things in your daily life जो आपको अपने childhood की याद दिलाती है और um, you may, uh, make you happy as well and that brings a smile on your face as well. तो यहाँ पे हमने ये पूरा पोएम कर लिया है। What I need to say is if you want any questions to be answered तो आप मुझे आंसर बता सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं in the comment section. And definitely, uh, if you want कि मैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और लेके आऊँ या if you have some ideas, uh, to do any other thing तो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर से बताएंगे। Okay, I will meet you in the next session. Till then, bye bye.